Hello friends, welcome to Kids Learning Orchard. आज हम सर्वनाम के अंतर्गत प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम के विषय में पढ़ेंगे। उनके वो होते क्या हैं कि प्रश्नवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक और निजवाचक सर्वनाम क्या होते हैं, उनकी क्या पहचान है और उनके कुछ उदाहरण के लेकर के हम इसको संपूर्ण रूप से समझेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, प्रश्न मतलब इन सर्वनाम शब्दों में क्या होता है, प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जिन सर्वनाम शब्दों से प्रश्न पूछे जाने का बोध होता है वह प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे कौन, कहाँ, ठीक, ये हो गए प्रश्नवाचक सर्वनाम। यह कलम किसका है, तो यहाँ पर क्या है, प्रश्नवाचक सर्वनाम क्या है, किसका। छत पर कौन है, मतलब ये भी प्रश्न पूछा जा रहा है, तो यहाँ हो गया कौन। तो वे सर्वनाम शब्द जिसमें किसी प्रश्न पूछे जाने का संबंध हो या प्रश्न पूछे जाने का बोध हो, वह प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। अब है अगला संबंधवाचक सर्वनाम। संबंध जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है कि किसी चीज के में संबंध बताता होगा ये, तो यहाँ पर क्या है, जो सर्वनाम शब्द वाक्य में प्रयोग किए गए दूसरे सर्वनाम या संज्ञा शब्दों के साथ संबंध बताने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, संबंधवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई हमको वाक्य दिया हुआ है और उसमें कोई सर्वनाम शब्द दिया हुआ है और वो एक सर्वनाम शब्द आगे आने वाला जो वो पूरा वाक्य है उसमें कोई और दूसरा सर्वनाम अगर है या दूसरा संज्ञा शब्द प्रयोग किया गया है, तो पहला वाला सर्वनाम शब्द आगे दूसरा आने वाले सर्वनाम या संज्ञा शब्दों के साथ संबंध बताता है, तो वो क्या बोलते हैं उनको, संबंधवाचक। जैसे जैसा वैसा बोलते हैं ना, जैसा करोगे वैसा तुम्हारे साथ होगा, तो यहाँ पर जैसा भी सब, जैसा और वैसा क्या है, संबंध, एक दूसरे के साथ संबंध बता रहे हैं, तो संबंधवाचक। जो वो, जो पढ़ाई करेगा वो सफल होएगा, तो यहाँ पर जो और वो क्या है, एक दूसरे के साथ संबंध बता रहे हैं, तो ये क्या हो गए, संबंधवाचक सर्वनाम। चलिए उदाहरण देख लेते हैं इनका। उदाहरण है जैसी करनी वैसी भरनी। जैसा, जैसी करनी वैसी भरनी मतलब जैसा करोगे वैसा ही भरोगे। कहते हैं ना, जो कर्म करोगे आपके संग वैसा ही होगा। तो जैसा और वैसा मतलब जैसी और वैसी, ये क्या हो गए, संबंध बता रहे हैं एक दूसरे के बीच, तो ये हो गया संबंधवाचक सर्वनाम।
जो मेहनत करेगा वह सफल होएगा। तो जो मेहनत करेगा वह सफल होगा। तो जो और वह एक दूसरे के साथ संबंध एक बता रहे हैं, तो ये क्या हुए? संबंधवाचक सर्वनाम। मतलब जो सर्वनाम शब्द वाक्यों में प्रयोग किए गए दूसरे सर्वनाम या संज्ञा शब्दों के साथ संबंध बताते हैं, उनको संबंधवाचक सर्वनाम कह, कहते हैं। अब है तीसरा निजवाचक सर्वनाम। तो निजवाचक सर्वनाम मतलब निज मतलब निजी मतलब क्या होता है? जो हमारा है, मतलब अपना या खुद का। तो अब इनमें क्या है? जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग अपने लिए, कौन अपने लिए करता है? कर्ता। जो वाक्य में करता है वह अपने लिए जब सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करता है तो वे निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। निज का मतलब होता है मेरा खुद का। तो वे सर्वनाम शब्द जो का प्रयोग जो कर्ता द्वारा स्वयं के लिए प्रयोग किए जाते हैं निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे क्या? खुद, अपने आप, मतलब मैं अपना काम खुद ही कर लूंगा, मैं अपना काम अपने आप कर लूंगा, मैं बाजार खुद चला जाऊंगा। तो ये हो गए खुद, अपने आप, ये सब क्या है? निजवाचक सर्वनाम। इसका उदाहरण देख लेते हैं। मैं खुद खाना बना लूंगी, मतलब खुद क्या है यहाँ पर? निजवाचक सर्वनाम, मतलब मैं अपने आप ही कर लूंगी। ये कर्ता, कर्ता जो है वो अपने आप के बारे में ही बोल रहा है ना कि मैं खुद खाना बना लूंगी। वह अपने आप बाजार चला जाएगा, तो अपने आप, कर्ता क्या है? कर्ता अपने बारे में बता रहा है। तो ये सर्वनाम शब्द कर्ता द्वारा स्वयं के लिए प्रयोग किए जा रहे हैं, तो वो हो गया निजवाचक सर्वनाम। तो I hope आपको प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक सर्वनाम बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.